एक छोटे से गांव में रामू नाम का एक किसान रहता था, जो बहुत ही नेक किस्म का आदमी था। उसके पास रहने के लिए एक छोटा सा झोपड़ी था। एक दिन रामू अपने खेतों में काम करते हुए देखता है कि एक किसान अपने हाथों में बैग लेकर जा रहा है। रामू ने किसान से पूछा।
अरे किसान भाई, आप ये अपना सामान लेकर कहाँ जा रहे हैं?
तभी किसान ने मुस्कुराते हुए बोला।
मैं शहर जा रहा हूँ क्योंकि जमाना बदल गया है। अब खेती काम का नहीं रही। अब शहर में नौकरी करनी पड़ेगी।
रामू ने सोचा।
अब ज़माना बदल गया है तो मुझे भी कुछ नई तरकीब सोचनी पड़ेगी।
उसने अपने खेतों में नई तकनीकियों का इस्तेमाल किया और अनाज की फसल में सुधार लाया।
वाह वाह फसल तो बहुत अच्छा हुआ है। इसे बेचकर एक साल का गुजारा तो हो ही जाएगा।
कुछ समय बाद उसकी मेहनत रंग लाई। उसकी अनाज की फसल बड़े बड़े मंडियों में बिकने लगी। रामू कुछ पैसा बचाकर एक छोटा सा दुकान खोल लिया। धीरे धीरे रामू का दुकान बड़ा हुआ और उसकी अमीर भी लोग उसके दुकान पर आते थे और उसकी सलाह लेते थे। रामू ने अपने किसानों को भी नए तरीके सीखकर उनकी मदद की करता था।